चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेस करें हमारी नियू वीडियो उमरिया में क्रसी विभाग दोरा किसानों को खाद आवंटित की जाने वाले विभाग में आज लापरवाही देखने को मिली दरसल उमरिया के पुलिस कंट्रोल रूम के समीब वा आदिम जाती कल्याड विभाग मंत्रे सुस्री मीना सिंग के बंगले के सामने एक खाद गोदाम है 11 अगस्त को लगबग 3 बजे सैकडों किसान को भीड़ वहाँ पे देखने को मिली उपस्थित लोगों ने बताया कि दरजनों किसान 3-4 दिन से परिसान है उन्हें परियाप ख़द नहीं मिल रहा बढ़ते संक्रमण के दौर में भी सोसल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया जा रहा था उमरिया जिले में जो अन्य सुसाइटी थे वे अगभरतमान में बंध हैं जिसके काड की पुष्टी अभी हमारे दौरा नहीं की जा सकी है अब सबाल यह है कि आखिर कहां जाये और क्या करें किसान किसानों ने बताया कि पहले अधार काड से उरिया दिया जाता था लेकिन अब भूमी पट्टा वो अन्य दस्तावेच मांगे जाते हैं हमें कई दिन लाइन में खड़ा होना पड़ता है और तब जाकर खाद मिल पाती है खाद गोदाम में विक्रण करता गेंद लाल वर्मन कह रहे हैं कि आखिर मैं क्या कर सकता हूँ हमने सैप्र बंधक सतेन से बात की तो उन्होंने कहा कि यह एक वैकलपिप व्यस्था है जहां संपूर जिले भर के किसान आते हैं जिले में खाद का स्टाक की कमी है इसलिए दिक्कतों का सामना करना पड़ता है देखिए मद भूमी के लिए द्वारिका यादो की खास रिपोर्ट आपको चाचा आपको क्या परिशान ही है कि अब यहीं पर दो तीन तीन जागन मिल रहा तब वह वाला सवसाथी बंगरी आपका नहीं सुन रहा है आप जित्ता चाहर है उतना नहीं हो रहा है आपको कुछ बोलना है आपको कुछ बोलना है आपको कुछ बोलना कल का महरा कागत जमा नहीं मिल रहा है परिशानी क्यों ऐसे उठी है समस्या है क्या नाम है आपको कहां से हैं वार नम्मर्नाव जुमुनिया के आपको बोलना चाहर का जमा कल नहीं तक नहीं दे रहें कब से खड़े हैं अब का तो हैं अब कर दाण